मेरे प्यारे देश्वास्कियों, नवश्कार 2018 की ये पहली मन की बात है और दो दिन पुर्वई हमने गनतंत्र परव को भाती उत्षा के साथ अरितिहास में पहली बार ऐसा हुआ है की ये गनतंत्र परव को भाती उत्षा के साथ अरितिहास में पहली बार ऐसा हुआ है की दस देशों के मुख्या इस समाहरों में उपस्थित रहे मेरे पैरे देशवासियों मैं आज स्रिमान प्रकास त्रिपाठी ने नरेंद्र मोदी एप पर एक लंबी चिठ्ठी लिखिया है और मुझसे बहुत आग्रह किया है कि मैं उनके पत्र में लिखे गए विशवों को सफर्ष करूँ उन्होंने लिखा है एक फरवरी को अंतरिक्ष में जाने वाली कल्पना चावला की पुन्नेती थी है कोलंबिया अंतरिक्ष्यान दुर्गटना में वो हमें छोड़ कर चली गई लेकिन दुनिया भर में लाखो युवाओं को प्रेणा दे गई मैं भाई प्रकास जी का आभारियों को उन्होंने अपनी लंबी चिठी में कल्पना चावला की विदाई से प्राणभी किया है यह सब के लिए दुख की बात है कि हमने कल्पना चावला जी को इतनी कमर उमर में खो दिया लेकिन उन्होंने अपने जीवन से पुरे विश्व में खास कर भारत के हजारों लड़कियों को यह संदेश दिया कि नारी शक्ती के लिए कोई सीमा नहीं है इच्छा और द्रट संकल्प हो कुछ कर गुजरने का जज़बा हो तो कुछ भी असंभव नहीं है यह देखकर काफी खुशी होती है कि भारत में आज महलाएं हर क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ रही हैं और देश का गवरों बढ़ा रही हैं प्राचिन काल से हमारे देश में महलाओं का सम्मान उनका समाज में स्थान और उनका योगदान यह पूरी दुनिया को अचंबित करता आया है भारतिय विदुश्यों की लंबी परंपरा रही है वेदों की रुचाओं को घड़ने में भारत की भाहुत सी विदुश्यों का योगदान रहा है लोपा मुद्रा गारगी भैत्रई नजाने कितने ही नाम है आज हम बेटी बचाओं बेटी पढ़ाओं की बात करते हैं लेकिन सद्यों पहले हमारे सास्त्रों में सकंद पुराण में कहा गया है दशपुत्र समाकन्या दशपुत्रान प्रभर्धयन यत फलम लबते मर्त्य तत लभ्यमकन्य इयकया अर्थाप्त एक बेटी दस बेटों के बराबर है दस बेटों से जितना पुन्य मिलेगा एक बेटी से उतना ही पुन्य मिलेगा यह हमारे समाज में नारी के महत्पक दर्शाता है और तभी तो हमारे समाज में नारी को शक्ति का दर्जा दिया गया है यह नारी शक्ति पुरे देश को, सारे समाज को, परिवार को एक्ता के सुत्र में बांथती है चाहे वैदिक काल की विद्वशियां, लोपा-मुद्रा, गारगी, मैत्रई की विद्वत्ता हो या अक्का महदेवी और मिराबाय का ज्ञान और भक्ती हो चाहे अहल्य अबाई होलकर की शासन व्यवस्ता हो या रानी लक्ष्मिवाई की बीरता नारी शक्ति हमेशा हमें प्रेरीत करती आई हैं देश का मान सम्मान बढ़ाती आई हैं स्रिमान प्रकास्त्रिपार्जी ने आगे कई सारे उधार दिये हैं उन्होंने लिखा है हमारी साहसिक रक्षामंत्री निर्मला सितारामन के लड़ाकु विमान सुखोई तीस में उडान बरना उन्हें प्रेणा देही लगा। प्रस्रिक्षन ले रही हैं। सबसे पहले हमारी नारी शक्ती कुछ करके दिखा रही हैं। एक माइल्स्टोन स्थापित कर रही है। पिछले दिनों मान्य राष्टपती जी ने एक नई पहल की राष्टपती जी ने उन असाधरन महिलाओं के एक गुरूप से मुलाकात की जोनोंने अपने अपने ख्षेत्रों में सबसे पहले कुछ करके दिखाया। देश की ए वीमेन एचीवर्स, फर्स्ट फीमेल मर्चन नेवी केप्टेन, पैसेंजर ट्रेन की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर, पहली महिला फायरफाइटर, पहली महिला बस ड्राइवर, अंटार्क्रिका पहुँचने वाली पहली महिला, एवरेश्ट पर पहुँचने वाली पहली महिला इस तरह से हर्क्षेत्र में फर्स्ट लेडी हमारी नारी शक्तियों ने समाज की रुधिवादिता को तोड़ते हुए असाधन उपलब्धियां हासिल की एक किर्तिमान सापित किया उन्होंने ये दिखाया कि कड़ी महनर लगन और द्रट संकल्प के बल पर तमाम बाधाओं और रुकावटों को पार करते हुई एक नया मार तयार किया जा सकता है एक ऐसा मार जो सिर्फ अपने समकालिन लोगों को बलकि आने वाली पीडियों को भी प्रेरित करेगा उन्हें एक नए जोस और उत्सा से भर देगा इन विमेन एचीवर्स फर्स्ट लीडिज पर एक पुस्तक भी तयार की गई है ताकि पुरा देश इन नारी शक्तियों के बारे में जाने उनके जीवन और उनके कारियों से प्रेणा ले सके यह अंदरेंदर मोधी वेबसाइट पर भी इबुक के रूप में उपलब्द है आज देश और समाज में होरह सकारात्पक बदलाव में देश की नारी शक्ति की महत्वपूर भूमी का है अज जब हम असरसक्तिकरन पर चरचा कर रहें तो मैं एक रेलवे स्टेशन का जिक्र करना चाहूंगा एक railway station और महला ससक्तिकरन आप सोच रहे होंगे कि इस बीच में क्या connection है मुंबई का माटूंगा station भारत का ऐसा पहला station है जहां सारी महला कर्मचारी है सभी विभागों में women's staff चाहे commercial department हो, railway police हो, ticket checking हो, announcing हो, point person हो, पूरा 40 से भी अधिक महलाओं का staff है इस बार बहुत से लोगों ने गणतंत्र दिवस की परेड देखने के बाद, ट्रीटर पर और दूसरे social media पर लिखा कि परेड की एक मुख्य बात थी बीच से बाइकर कंटीजन जिसमें सब की सब महलाएं भाग ले रही थी, साहस पुन प्रयोग कर रही थी और ये द्रश्य विदेश से आये हुए महमानों को भी आस्यरी चकित कर रहा था, सशक्तिकराण आत्मनिर्भरता का ही एक रूप है आज हमारी नारी शक्ति नेत्रुत्व कर रही है, आत्मनिर्भर बन रही है, ऐसी एक बात मेरे ध्यान में आई है 36 गड की हमारी आदिवासी महिलाओं ने भी कमाल कर दी है, उन्हाने एक नई मशाल पेश की है आदिवासी महिलाओं का जब जिक्र आता है, सभी के मन में एक निश्चित तस्वीर उभर कर आती है जिसमें जंगल होता है, पकडंडिया होती है, उन पर लकडियों का बोच सीर पर उठाये चल रही महिलाओं लेकिन 36 गड की हमारी आदिवासी नारी, हमारी इस नारी शक्ति ने देश के सामने एक नई तस्वीर बनाई है 36 गड का दंतेवडा इलाका जो माववाद प्रभावित ख्षेत्र है, हिंसा, अत्याचार, बम बंदूग पिस्तोल माववादियों ने इसी का एक भयानक वातावन पैदा किया हुआ है ऐसे खतरनाख इलाके में आदिवासी महिलाएं इस रिक्षा चलाकर आत्म निर्भर बन रही है बहुती थोड़े कालखन में कई सारी महिलाएं इससे जुड गई है और इसे तीन लाब हो रहे हैं एक तरफ जहां स्वर रोजगार ने उन्हें ससक्त बनाने का काम किया है वह इससे माववादियों प्रभावित इलाके की तस्वीर भी बदल रही है और इन सब के साथ इससे परियावर्ण सवरक्षन के काम को भी बन मिल रहा है यहां के जीला प्रसाशन की भी सराहना करता हूं ग्रांट उप्लब्द कराने से लेकर ट्रेनिंग देने तक जीला प्रसाशन ने इन महलाओं के सब्रता में एक महत्वपुण भूमी का निभाई है हम बार बार सुनते आये हैं कि लोग कहते हैं कुछ बात है ऐसी कि हस्ती मिठती नहीं हमारी वह बात क्या है वह बात है फ्लक्सिबिलिटी लचिलापन ट्रांस्फर्मेशन जो काल भाईय है उसे छोड़ना जो आवशक है उसका सुधार स्विकार करना और हमारे समाज की विशेस्ता है आत्मसुधार करने का निरंतर प्रयास सेल्फ करेक्शन यह भारतिय परंपरा यह हमारी संस्कृति हमें विरासत में मिली है किसी भी जीवन समाज की पहचान होती है उसका सेल्फ करेक्टिंग मेकनिजम समाजिक कूरपरथाओं और कूरूतियों के खिलाब सद्यों से हमारे देश में व्यक्तिकत और समाजिक स्तरपर लगातार प्रयास होते रहे हैं हब कुछ दिन पहले बिहार ने ग्रोचक पहल की राजमे समाजिक कूरूतियों को जड़ से मिटाने के लिए तेरा हजार से अधिक किलोमेटर की विश्व की सबसे लंबी मानवस रंखला हुमन चेंड बनाई गई इस अभ्यान के द्वारा लोगों को बाल विभा और दहेज प्रथा जैसी कुराईयों के खिलाप जागरुक किया गया दहेज और बाल विभा जैसी कुरूतियों से पूरे राज्य ने लड़ने का संकल पलिया बच्चे बुजूर्ग जो सरुद्सा से भरे विभा माताय बहने हर कोई अपने आपको इस जंग में सामिल किये हुए थे समाज के सभी लोगों को सही माइने में विकास का लाब मिले इसके लिए जरूरी है कि हमारा समाज इन कूरूतियों से मुक्त हो आईए हम सब मिलकर ऐसी कूरूतियों को समाज से खत्म करने की प्रतिग्या लें और एक न्यू इंडिया इस ससकते वह हम समर्थ भारत का निर्मार करें मैं बिहार की जनता राजिके मुख्यमंत्री वहां के प्रशासन और मानव स्रिंखला में शामिल हर व्यक्ति की सरहना करता हूं कुनों ने समाज कल्यान की दिशा में इतनी विशे से में व्यापक पहल की मेरे प्यारे देश्वांसियों मैसूर करनाटर के सिमान दर्शन ने माय गौर पर लिखा है उनके पिता के इलाज पर महिने दवाईयों का खर्च छे जार रुपे होता था उन्हें पहले प्रधान मंत्री जन आउसदी योजना के बारे में जानकारी नहीं थी लेकिन अब जब उन्हें जन आउसदी केंदर के बारे में जानकारी मिली और उन्होंने वहां से दवाईया खरी दी तो उनका दवाईयों का खर्च 75% तक कब हो गया उन्हेंने इच्छा जताई हैं कि मैं इसके बारे में मन की बात कारिकम में बात करूँ ताकि जादा से जादा लोगों तक इसकी जानकारी पहुँचे और वे इसका लाब ले सके पिछले कुछ समय से बहुट लोग मुझे इस विशे में लिखते रहते थे हैं बताते रहते हैं मैंने भी कई लोगों के वीडियो सोशल मीडिया पर देखे हैं जिन्हों ने इस योजना का लाब लिया है और इस तरह की जानकारी जब मिलती हैं तो बहुत खुशी होती है एक इस योजना के पीशे उदेश हैं, हेल्थ केर को एफ़रडेबल बनाना और इस अफ लीविंग को प्रोसाहित करना। जन अवशदी केंद्रों पर मिनने वाली दवाएं, बाजार में बिकने वाली ब्रांडेड दवाईों से लगभग 50% से 90% तक सस्ती हैं। इससे जन सामान्य विशेश कर प्रतिदीन दवाएं लेने वाले वरिष्ट नागरिकों की बहुत आर्थिक मदद होती हैं, बहुत बचत होती हैं। इसमें खरीदी जाने वाली जेंद्रिक दवाएं वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन के तई स्टांडर के हिसाब से होती हैं। यही कारण है कि अच्छी क्वालिटी की दवाएं सस्ते दाम पर मिल जाती हैं। आज देश भर में तीन हजार से जादा जन अवश्वदी केंद्र स्थापित किये जा चुके हैं। इससे न सिर्फ दवाएं सस्ती मिल रही हैं, बलकि इंडिविजियल एंटर्परिनर्स के लिए भी रोजगार के नए अवसर पैदा हो रहे हैं। सस्ती दवाईया, प्रधान मर्ती, भारतिये, जन अवसर दी केंद्रों और अस्पतालों के अमरित स्टोर्स पर उपलब्द हैं। इन सब के पीछे एक मात्रव देश हैं। देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को quality and affordable health service उपलब्द करवाना ताकि एक स्वस्त और समरुद भारत का निर्मान किया जा सके। मेरे प्यारे देश्वासियों महराष्ट से स्रिमान मंगेश्ट ने नरेंद्र मोदी मोबाईल एप पर एक फोटो शेयर की। वह फोटो ऐसी थी कि मेरा ध्यान उस फोटो की और खीचा चला गया। वह फोटो ऐसी थी जिसमें एक पोता अपने दादा के साथ क्लीन मोरना रिवर सफाई अभ्यान में हिस्सा ले रहा था। मुझे पता चला कि अकोला के नागरी को ने स्वच्च भारत अभ्यान के तह़र मोरना नदी को साप करने के लिए स्वच्चता अभ्यान का आयोजन किया था। मोरना नदी पहले बारा महिने बहती थी लेकिन अब वो सीजनल हो गई हैं दूसरी पिड़ा की बात है कि नदी पूरी तरह से जंगली गास जलकुम भीज से भर गई थी नदी और उसके किनारे पर काफी कुड़ा फैका जा रहा था एक एक्षन प्लान त्यार किया गया और मकर संक्रांती से एक दिन पहले 13 जनवरी को मिशन क्लीन मोरना के प्रथम चरण के तहट चार किलोमेटर के खेत्र में 14 स्थानों पर मोर्दा नदी के तटके दोनों किनारों की सभाई की गई मिशन क्लीन मोरना के इस नेक कार्य में अकोला के 6000 से अधिक नागरिकों, 100 से अधिक NGOs, colleges, students, बच्चे, बुजूर्ग, माताए, बहने, हर किसी ने इसमें भाग लिया 20 जन्वली 2018 को भी ये स्वच्चता अभ्यान उसी तरह जारी रखा गया और मुझे बताया गया है कि जब तक मोर्णा ददी पुरह तरह से साप नहीं हो जाती, ये अभ्यान हर सनिवार की सुभ़ को चलेगा ये दिखाता है कि अगर व्यक्ति कुछ करने की ठान ले तो नामुम्किन कुछ भी नहीं है, जनांदोलन के माध्यम से बड़े से बड़े बड़लाव लाए जा सकते हैं, व्यकोला की जनता को, भागे जिल्ला एवं नगर निगम के प्रशासन को, इस काम को जनांदोलन बन झाल